नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं manchaha news. मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। आज हम आपको मिलाने वाले हैं एक ऐसे शख्स से जिन्होंने पंद्रह सालों से ज़्यादा इंडस्ट्रीज़ में अपना योगदान दिया है, पाँच हज़ार से ज़्यादा सॉन्ग वेरिएशन के साथ दिया है और साथ ही कामयाबी के उस शिखर पर हैं जहां आज इन्हें हर कोई बहुत ही प्यार और मोहब्बत देता है। जी हाँ, हमारे साथ है Ashish verma जी। चलिए इनका स्वागत करते हैं, पूछते हैं कि पंद्रह सालों का सफ़र कैसा रहा है। सर आपका बहुत स्वागत है, कैसे हैं आप?
नमस्कार, नटराज स्टूडियो में भी आपका स्वागत है। मंच मेरा नमस्कार, Manchaha news.
manchaha news sir. जी जी सर।
जी।
सर सबसे पहला मेरा सवाल रहेगा, पंद्रह सालों का सफ़र रहा सर आपका इंडस्ट्रीज़ में, उतार चढ़ाव भी आपने देखा है।
जी। हम्म।
सर इंडस्ट्रीज़ में जब शुरुआती दिनों में आपने कदम रखा था उस समय माहौल कैसा था इंडस्ट्रीज़ का?
हम्म। और मैंने जब कदम रखा था तो बहुत ही अच्छा माहौल था, भोजपुरी लोगों को आकर्षित करती थी और चीज़ें अच्छी आती थी। कुछ अश्लील कलाकार भी थे, लेकिन अश्लीलता वो चरम सीमा पे नहीं थी जो कहा जाए, क्योंकि कुछ गाने होते हैं जो बिहार साइड में ही बजते हैं।
जी जी।
हम लोग यूपी से हैं तो हम लोग की तरफ बहुत फिल्टर्ड होकर के चीज़ें आती थी, लेकिन उसमें भी कुछ अश्लील चीज़ें अगर आ जाती भी थी तो इतनी भी अश्लील नहीं थी कि लोग वो एक मज़ा लेने के तौर पर आदमी उसको भी सुन लेता था।
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी।
हम्म।
सर अभी हाल ही में देखा हमने कि निरहुआ जी के साथ आप एक सॉन्ग में नज़र आए, होली का सॉन्ग था चुम्मा वाला चाय, कॉन्सेप्ट भी काफ़ी अच्छा, काफ़ी मस्ती मजाक करते हुए नज़र आ रहे हैं आप लोग।
हाँ हाँ। जी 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 जी।
तो सॉन्ग की सर हमें बताइए कि किस तरह से कॉन्सेप्ट तैयार कैसे होगा हुआ था निरहुआ जी के साथ?
एक्चुअली दिनेश जी बहुत ही मतलब उनको कहिए तो मल्टी टैलेंटेड हैं वो।
जी।
उनके साथ काम करना बहुत सौभाग्य की बात होती है।
हम्म,
और सबसे बड़ी बात यह है कि उन्होंने जो है जो चीज़ें इंडस्ट्री को दी हैं अपने एक्ट के माध्यम से, अपने काम के माध्यम से, तो वो मुझे नहीं लगता कि अभी कोई दोबारा उसको उस चीज़ को कर पाएगा, क्योंकि मैं बहुत छोटे, जब छोटा था, कलाकार बनना चाहता था, तब से मैं उनको देख रहा हूँ, उनकी चीज़ों को सुनता हूँ, फॉलो करता हूँ।
बिल्कुल। जी।
और इवन उनकी टीम भी वही नेचर की होती है, तो उनकी टीम में भी जितने लोग हैं काम करते हैं तो उन्हें सिर्फ और सिर्फ अपने अभिनय और पात्रता से मतलब होता है कि नहीं हम कैसा काम कर रहे हैं और हमारा कैरेक्टर क्या है।
जी। जी जी।
बाकी तो लोग ज़बरदस्ती चीज़ों को घुसेड़ते हैं, तो उन चीज़ों से उनकी थिंकिंग, उनकी सोच परे रहती है। तो जब ये चुम्मा वाला चाय जब हम लोग बना रहे थे तो उसके राइटर हैं बड़े भैया श्री राणा सिंह जी, और बहुत ही कलम के धनी हैं, उनकी कलम से बहुत सारे गाने, बहुत ही अच्छे अच्छे साहित्यिक गीत, निर्गुण वगैरह लोगों ने गाए हैं और बहुत मेरे फेवरेट राइटरों में से वो एक हैं।
हम्म,
तो जब वो गाना उन्होंने भैया ने सुना तो उन्होंने बोला यार कि इस पे करेक्टर करना है, मेरा साला बनना है आपको। उन्होंने कहा चलिए <laughs> बनते हैं।
मज़ा आएगा। तो हम लोगों ने शूट किया उसको और पब्लिक ने उसको बहुत पसंद जी।
बहुत प्यार दिया जी। जी। सर हमें पता चला है कि जब आप शुरुआती दिनों में इंडस्ट्रीज़ में आए थे तो आपका जो एक शौक़ था वह अभिनेता बनने का था, लेकिन वहाँ से फिर आप म्यूज़िक डायरेक्शन के क्षेत्र में आ गए सर।
हम्म। हम्म।
कहानी क्या है हमारे दर्शकों को बताएँ।
एक्चुअली अभिनेता बनने का शौक़ सबसे पहले अगर कोई कलाकार बनना चाहता है तो उसके माइंड में एक हीरो का ही ख्याल आता है। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट नेचर है, ऐसा नहीं कि मैं अभिनेता बनना चाहता था या बनूँगा, बस ये था कि मैं म्यूज़िक में जाऊँ तो मैं हीरो बनूँ, क्योंकि स्क्रीन पे वही दिखता है।
जी, जी।
तो हम एक उस समय हमने देखा था कि धर्मेंद्र जी का एक इंटरव्यू डी डी वन पे आ रहा था, तो उन्होंने बस इतनी सी बात कही कि मैं बचपन से बनना चाहता था और मैं घर परिवार में बड़ा ज़िद किया, लेकिन फिर किसी तरह से मैं मुंबई चला आया और मैंने स्ट्रगल किया, मेहनत किया, तो मेरा काम आसान हो गया और मैं बढ़ने लगा आगे।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो मैंने भी कहा जब सोचने से होता है तो मैं भी सोच लेता हूँ। मैंने भी सोचा, उस दिशा में कदम बढ़ाए। तब हमारे यहाँ आजमगढ़ में नाट्य संस्थाएँ चलती थी, तो हम लोग के गुरुजे गुरुदेव कहे जाते हैं हरिकमल जी, स्वर्गीय श्री हरिकमल जी। तो उन्होंने अपने निर्देशन में मुझे कई प्रस्तुतियाँ, नुक्कड़ नाटक, थिएटर्स उन्होंने कराए। तब हमारे यहाँ प्रेक्षागृह वगैरह भी नहीं था, अब तो आजमगढ़ में प्रेक्षागृह वगैरह बन गया है।
जी, जी।
तो फिर हम लोगों ने उस प्रेक्षागृह पे भी पहली प्रस्तुति हम लोगों ने दी। वहाँ पे हमारे मित्र थे, बड़े भाई, जो कि उसी गुरु से सीखे थे, तो भैया भैया हम लोग कहते थे, अभिषेक पंडित जी, उनके थ्रू हम लोगों ने वहाँ पे नाट्य प्रस्तुति दी थी प्रेक्षागृह में, राहुल राहुल सांकृत्यायन प्रेक्षागृह में।
जी, जी।
ये सब इस परिस्थितियाँ ऐसे चलती रहीं, हम लोग थिएटर से जुड़े रहे जुड़े रहे, करते करते कुछ लोगों से और भी संबंध हुआ, संपर्क हुआ। तो मुझे लगा कि नहीं, यहाँ तो इतनी होड़ मची है रोल पाने की, कैरेक्टर करने की और हीरो बनने की, जिसमें तो न मेरे पास पैसा है, न मेरे पास खुद का कहीं से कोई ऐसा टैलेंट है कि जिससे मैं हीरो बन पाऊँगा। फिर मैंने एक डायरेक्टर साहब मुझे मिले, उन्होंने बोला कि देखो बेटा, तुम थोड़ा अगर टेक्निकल में जाओगे तो टेक्निकल में तुम्हें पैसे भी मिलेंगे और फिर तुम अगर अपनी अच्छी पकड़ बना लोगे तो फिर तुम बनो हीरो, जो बनना है, जैसे बनना है।
जी।
तो मुझे उनकी बात अच्छी लगी। फिर मैंने अपनी जो म्यूज़िक की थोड़ी बहुत नॉलेज थी उसको और डेवलप किया और मैंने म्यूज़िक डायरेक्टर का वो ऑडियो प्रोग्राम प्रोडक्शन में साउंड इंजीनियरिंग का कोर्स किया। तो उसमें मैंने, लोग एक कोर्स करते हैं, मैंने तीन तीन कोर्स किए, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा वो था, क्योंकि यहाँ पे जितने लोगों को मैं देखता था कि ये उनका असिस्टेंट है, ये उनका असिस्टेंट है, ये उनका चेला है, तो ये चीज़ें मुझे बड़ा खलती थी कि यार मेरे टैलेंट को लोग नहीं देख रहे, मैं किसका चेला हूँ ये देख रहे हैं लोग।
जी, जी।
तो मेरे गुरु की पूरी काबिलियत तो मेरे अंदर नहीं आ सकती। तो इससे अच्छा चलो इंस्टीट्यूट में भी किसी न किसी का चेला बनना है, बट वहाँ एक यूनिवर्सिटी या फिर एक कॉलेज या एक संस्था का मुहर रहेगा, सर्टिफिकेट रहेगा कि हाँ ये इस जगह से सीख के आया है। तो मैंने क्राफ्ट में इंजीनियरिंग सीखी, sound engineering, centre for research in art of film and TV, and then मैंने सडनली आफ्ट में मैंने एडमिशन लिया, Asian academy of film technicians, जिसमें ए आर रहमान साहब के रिकॉर्डिस्ट हफ्ते में एक बार क्लास लेते थे, रिजल पकोटी जी।
hmm.
इंग्लिश में बोलते थे, मुझे इंग्लिश उनकी ज़्यादा समझ, क्योंकि छोटे गांव कस्बे का इंसान और भोजपुरी बोलना, हमारे आजमगढ़ की लैंग्वेज कोई बहुत ज़्यादा मतलब डेवलप नहीं है, बस जो भी है सब सीधे कट टू कट वाली है।
जी, जी।
जैसे बिहार की भोजपुरी लीजिए, रहुआ कहाँ जात बानी, ये है वो, हम कहाँ जात हुआ, अच्छा, तो कट टू कट वाला सिस्टम है।
जी, जी। हाँ, हाँ।
तो उस तरीके से भी हम लोग बहुत ज़्यादा, अगर आप फ्रेंडली नहीं है तो लोगों से जुड़ नहीं पाएंगे।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो अभी सीख ही रहा था कि उस समय बम ब्लास्ट वगैरह दिल्ली में हुआ, और उसके बाद से जितने भी आजमगढ़ के लोग थे, वो चाहे रेंट पे रह रहे हों चाहे कहीं रह रहे हों, तो उनके साथ थोड़ा सा जास्ती होने लगी कि आप अपना सर्टिफिकेट देंगे, थाने पे ये जाएगा वो जाएगा। तो ले दे करके हमने दो ये चीज़ें कंप्लीट करी। फिर मैं return back to pavilion Azamgarh आ गया। अपने पिताजी हमारे आजमगढ़ न्यायालय में कार्यरत थे, तो अभी आजमगढ़ में ही गवर्नमेंट सर्वेंट क्वार्टर में हम लोग रहते थे, जो गवर्नमेंट देती थी क्वार्टर, उसमें ही रहते थे।
हुँ।
फिर मैंने एक ऑनलाइन कोर्स स्टार्ट किया, वो इग्नू से था, ट्राई मारा।
जी, जी।
तो उस समय नेट पे हम लोग को दस रुपये घंटे <laughs> लगते थे, उतना अफोर्ड करना मुश्किल होता था, लेकिन फिर भी मेरे फादर ने मेरे लिए ये काम किया, एक सेकेंड हैंड कंप्यूटर लाए और उस पर मैं करता था। तो मुझे जो है P G D A P P, post graduate diploma in audio program production, IGNOU से, आज भी वो कोर्स चलता है। तो उससे मैंने किया, उससे भी डिग्री हुई। फिर उसकी ट्रेनिंग के लिए मुझे लखनऊ ऑल इंडिया रेडियो में बुलाया गया और मैं बतौर चीफ रिकॉर्डिस्ट, चीफ इंजीनियर, मैंने 21 लोग मेरे अंदर, 20 लोग मेरे अंदर थे, मुझे लेके 21 लोग मैं काम करता था ऑल इंडिया रेडियो में। बट वो जॉब को मैंने कुछ समय बाद मैंने खुद रिज़ाइन कर दिया कि नहीं सर, मैं नहीं कर पाऊँगा ये, मेरा मकसद कुछ दूसरा है।
जी।
फिर मैंने एक आरजे की जॉब पकड़ी, क्योंकि पैसा मिलना बंद हो गया था।
हुँ, हुँ।
तो फिर मैं राजस्थान में रेड एफएम में था, वहाँ से भी फिर निकला। फिर मैं बनारस आया, तो बनारस स्टूडियो का सारा सिस्टम था। तो कुछ चीज़ें बुरी लगी यहाँ की, क्योंकि सिंगर आता है बहुत दूर से, मान लीजिए बिहार, बिहार से आ रहा है, 200 किलोमीटर 500 किलोमीटर चल के आदमी आ रहा है, और वो एक सिंगर है, कोई खेत बेच के उस समय पैसे लाता था, कोई गहने बेच के लाता था पैसे।
जी। हुँ।
तो मुझे लगा कि ये जो सिंगर्स हैं इनके साथ जास्ती ये हो रही कि ये तो हमारे यहाँ काम करा रहे हैं और ये कभी स्टेशन पे सो रहे हैं, कहीं कुछ भी ऐसे अगड़म बाईस कुछ भी खा ले रहे हैं, किसी की तबीयत भी ख़राब हो जा रही है। मैं नया नया था, मेरे साथ एक लोगों से जुड़ गया, प्रेम बातचीत करते, काम करते।
जी जी बिल्कुल।
तो मैंने बोला भाई तू बाहर नहीं सोएगा, तू यहीं सो ले, और खाना वाना का जो सिस्टम है ना, मेरा बना रहा है लड़का खाना, तो उसी में तुम भी खा लेना। तो एक दो दिन तो चला जब तक उसका काम चला। फिर मालिक को पता चला, स्टूडियो के मालिक को, तो उन्होंने बोला आशीष जी आप ऐसा नहीं कर सकते। मैंने बोला, क्यों? वो पचास हज़ार तीस हज़ार लाकर हमको दे रहा है, तो उसको थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी देने में क्या है, वो एफोर्ड नहीं कर पा रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि अब वो बीमारी से ग्रसित हो जाए, मच्छर काटे उसको रात भर, यहाँ गाना गाने आए और मलेरिया लेके जाए, डेंगू लेके जाए। उस समय बनारस भी उतना साफ़ सुथरा नहीं रहता था। तो बोला नहीं, या तो ये आपका नियम कानून रहेगा तो आप नहीं यहाँ काम कर पाएंगे इस सिस्टम में। मैंने कहा ठीक है चलेगा। फिर मैं घर चला गया, फिर आजमगढ़ गया, फिर लोगों ने बुलाया, फिर मुझे लगा कि नहीं कुछ एडजस्ट करके काम करते हैं। फिर बनारस से कॉल आ रही थी, मैंने दो चार स्टूडियो थे, फिर मैंने काम करना स्टार्ट किया। तो मैंने शर्त पहले रखी कि मुझे सैलरी कम देना, लेकिन जो सिंगर आएगा वो यहीं सोएगा, चाहे ज़मीन पे ही सोए, यहीं सोएगा, यहीं रहेगा। तो बोला ठीक है चलिए करते हैं। तो फिर धीरे धीरे सिलसिला स्टार्ट हुआ। फिर लोगों को बुरा लगने लगा कि नहीं यार आप सिंगर को सुलाते खिलाते हो तो यहाँ पानी का ज़्यादा यूज होता है, हम लोग रेंट पे लिए हैं, लेटरिन बाथरूम ज़्यादा यूज होता है। तो कहा यार ठीक है चलिए, करते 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 हमने फिर अपना स्टूडियो डाल लिया। और अब है मैंने एक कमरा पर्टिकुलर स्टूडियो में सिंगर के लिए बनवाया है, कहीं से भी कोई सिंगर आए, अगर उसको अगर कोई दिक्कत हो वो यहाँ रुक सकता है। और बाबा विश्वनाथ ने इतना सामर्थ्य दिया है कि दो चार सिंगर रोज़ खाते हैं, रोज़ सोते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है।